एलोन मस्क ने 43 डॉलर बिलियन में ट्विटर का शत्रुतापून अधिग्रहन शुरू किया दुनिया का सबसे अमीर राद में 54.20 डॉलर प्रती शेर नकद में भुपतान करेगा, जो 28 चन्वरी के समापन मूल्य पर 54 प्रतिशत प्रीमिम और 43 अरब डॉलर से अधिक का मूल के दर्शाता है, अर बप्ति इलोन मस्क ने ट्विटर को 43 बिलियन डॉलर में खरीदने की पेशकश की है, 14 अप्रेल को एक नियामक फाइलिंग का खुलासा हुआ, उन्होंने ट्विटर को 54 डॉलर 2 सेंट शेर नकद में खरीदने, ही पेशकश की है, 50 वर्षियर टाइकू उन्हे गुरुवार को अमेरिकी प्रतिभूती और विनिमयायोग के साथ एक फाइलिंग में प्रस्ताव की घोशना की, मस्क की पेशकश की केम 54.20 डॉलर प्रतिशियर, 1 अप्रेल को विटर के स्टॉक के समापन मुले के 38 प्रतिशत प्रीमें का प्रतिनिधित्व करती है, टेसला के सीओ के कमपनी में 9 प्रतिशत से अधिक निवेश्ट से पहले 4 अप्रेल को सार्वजनिक रूप से घोशित किया गया था, एलोन मस्क ने ट्विटरिंग को खरीदने के लिए सवरशेष्ट और अंतिम प्रस्ताव दिया है, ये कहते हुए कि कमपनी में असाधरन क्षमता है और वह से अनलोक कर देगा, दुनिया का सबसे अमीर राद में 54.20 डॉलर प्रतिशेर नकद में भुक्तान करेगा, जो 28 चन्वरी के बंद भाव से 54 प्रतिशत प्री में मौड लगभग 40 अरब डॉलर का मूल्य दर्शाता है, शत्र रुतापून अधिगरहन स्वरूप में सामाजिक अनिवारिता को पूरा करेगा, ट्विटर को एक नीजी कमपनी के रूप में बदलने की जरूरत है अगर सौधा काम नहीं करता है, यह देखते हुए कि मुझे प्रबंधन में विश्वास नहीं है और नहीं मुझे विश्वास है कि मैं सार्वजनि बाजार में आवश्यक बदलाव ला सकता हूँ, मुझे शियर धारक के रूप में अपनी स्थिती पर पुनर विचार करने की आवश्यक्ता हुगी माइक्रो ब्लॉगिंग प्लीट फॉर्म ने जवाब दिया, ट्विटर एलोन मस्क से अंचाही गयर बाद्धिकारी प्रस् करने के लिए हैं, ट्विटर ने देशक मंडल कारवाही के पाठिक्रम को निर्धारित करने के प्रस्ताओं की सावधानी पूर्वक समिक्षा करेगा, जिसे वह मानता है कि कम्पनी और सभी ट्विटर स्टॉक होल्डर्स के सर्वोतन हित में है, एलोन मस्क ट्विटर के सब से ज्यादा देखें जाने वाले फायर ब्रांडों में से एक है और वे उन परिवर्तनों के बारे में मुखर रहा है, जिन्हें वे सोशल मेडिया प्लेट फॉर्म पर लागू करने पर विचार करना चाहता है। प्यापान तंक देने के लिए ट्विट्स के लिए एक संपादन बटन जोडने से संभावे कदमों के बारे में तुरंट साथी उप्योग करताओं से अपिल करना शुरू कर दिया। एक ट्विट ने सुझाओ दिया है कि ट्विटर मर रहा है, ये देखते हुए कि बड़ी संख्या में अनुयाईयों के साथ कई हस्तियां शायद ही कभी ट्विट करती हैं।